Hello guys, welcome back to another part of Minecraft series. तो अभी तक हमें यार बहुत ही मुश्किल से, बहुत ज़्यादा मुश्किल से डायमंड्स मिले थे, जिससे कि हमने नेदर पोर्टल बना लिया था और एक बार अंदर जाके भी देख लिया था। हमारे काम का मतलब मेरे बस का कुछ नहीं था अभी। तो अभी अपन क्या करते हैं, पहले अपनी बाकी चीज़ें इंप्रूव करते हैं, उसके बाद नेदर पोर्टल में जाएंगे। तो आज के हमारे टास्क है भाई, घर को थोड़ा सा रिनोवेट करना, एक इंचेंटमेंट टेबल बनाना और थोड़े बहुत विलेजर्स को लूटना, मतलब कि उनके घरों को लूटना। तो ये सब होगा आज की वीडियो में। वीडियो देखने से पहले लाइक कर देना यार, और चैनल पे नए हो और सीरीज़ को कंटिन्यू देखना चाहते हो तो SUBSCRIBE करके रख लेना, वरना वीडियो मिस हो सकती है कोई सी भी। और मैं घर बना ही रहा था यार कि एंडरमैन अंदर घुस गया और पता नहीं इसने क्या रख दिया नीचे डर्ट का। मेरे सारी शीप गाय सब इधर उधर हो गई, आधी शीप गाय के उसमें चली गई और आधी गाय शीप के एरिया में आ गई है। भाई पूरा कंफ्यूज करके रख दिया है। अब इसके कारण मुझे आधे अपने जानवरों को मारना पड़ेगा और फिर से इनको सेटल करना पड़ेगा। और इधर मैं आया हूँ इंचेंटमेंट टेबल के लिए शुगर कैन ढूंढने, और यहाँ पे आप देख सकते हो और पानी के नीचे यहाँ पे कुछ लोग रह रहे हैं, पता नहीं ये कौन से लोग हैं जो पानी के अंदर रह रहे हैं। यहाँ पे तो एक बंदा भी आ रहा है मुझे मारने के लिए, यहाँ से भागना पड़ेगा जल्दी से। मेरा भाई कुत्ता भी मेरा साथ नहीं दे पाएगा, ये कुत्ता है कि वुल्फ है, पहले तो ये कंफर्म करना पड़ेगा। और इधर है भाई एक टर्टल, तो इस टर्टल को अगर हम मारे तो हमें क्या मिलता है ये देख लेते हैं। पहले तो ये भी देखना पड़ेगा हम इसे मार भी पाते हैं कि नहीं, क्योंकि इसका शील्ड है जो बहुत ही स्ट्रांग होगा, जो कवर लगा है इसके पीछे। और मार के देखते हैं यार। और ये तो यार पानी में गिर गया और मेरा वुल्फ तो यार पीछे ही पड़ गया इसके। अब तो ये गया यार, मेरा वुल्फ इसका काम ही लगा देगा। और इसको मार मार के यार इसका पता नहीं क्या निकाला है नीचे से, मुझे मिला भी नहीं यार, वो डूब ही गया। क्या ही मिला है देखना पड़ेगा एक बार इन्वेंट्री खोल के हमारी, कुछ तो मिलना चाहिए वैसे। और इन्वेंट्री में यार कुछ भी नहीं दिख रहा है यार, कुछ नया सा तो है ही नहीं, लग रहा है कि गिर गया वो सामान। तो मैं शुगर केन काट के ले आया हूँ, इससे अब पेपर बना लेते हैं। पहले तो यहाँ पे कुछ पेपर हमें मिल जाएगा, फिर उस पेपर से हम बुक बना लेंगे। और बुक के साथ हमें क्या चाहिए रहेगा, डायमंड और ऑब्सीडियन। तो ये तीन आइटम हमें चाहिए रहेंगे। अभी तो यार लेदर मांग रहा है, लेदर वैसे मेरे पास शायद से है, एक बार देख लेता हूँ जाके। चेस्ट में तो रखा होगा लेदर यार, थोड़ा बहुत था तो मेरे पास पहले से। ये वाली चेस्ट में नहीं है, शायद से दूसरी वाली चेस्ट में। ये रहा लेदर तो है हमारे पास, तो लेदर से बुक तो बन जाएगी। चलो एन्चेंटमेंट टेबल के लिए दो डायमंड चाहिए और चार या पांच ऑब्सीडियन चाहिए रहते हैं क्या, देखते हैं। अभी तो रुक जाओ, अपन पहले कंफर्म कर लेते हैं अपना। कहाँ है यार ये, इधर नीचे है। ये रहा बुक हमारी, पेपर पेपर यार अच्छा नीचे गिरा हुआ यार। सामान एक तो बहुत सारा हो चुका है, चेस्ट का एक अलग से रूम बनाऊंगा मैं अभी कुछ दिनों में। जब तक आप मेरे घर का काम देख लो गाइस, यहाँ पे मैंने एक और फ्लोर बनाने की सोची है। तो यहाँ पे मैंने अपना जो फ्लोर है वो तो सेटअप कर दिया है, लेकिन मेरे कुत्ते कहाँ चले गए यार, यहीं तो थे। अरे लो, ये तो यहाँ पे किसी को पेल रहे हैं, हाथ पकड़ के ये लोग बाहर कैसे गिर गए। यहाँ पे मुझे बाउंड्री बनानी पड़ेगी वरना ये लोग बार बार भाग जाएंगे। तो पहले तो इनको अंदर लाते हैं, रुक जाओ मुझे बाहर आना पड़ेगा।
वैसे तो ये खुद ही आ जाता है यार, कभी कभार तो मुझे ऐसा लगता है लोग टेलीपोर्ट होके आ गए हैं, क्योंकि अचानक से पीछे आ जाते हैं। लेकिन इनके तब भी हमें सपोर्ट के लिए यार बाउंड्री बनानी पड़ेगी कि कोई इनको मार नहीं दे। जैसे ये स्पाइडर, वैसे तो ये मार नहीं पाएंगे इनको, कोई बड़ा आदमी मार सकता है इन लोगों को। तो ये देखो गाइस, मेरा इंचेंटमेंट टेबल अपना तैयार हो गया है और इसको ले लेते हैं और फिर इसको हमारा एक दूसरा कमरा जो शायद मैंने अभी तक आपको नहीं दिखाया उसमें रख देंगे अपन इसको। और इधर मैंने शुगर केन की फार्मिंग करी है, लेकिन यार ये लोग तो उग ही नहीं रहे, मतलब शुगर केन हल्का सा भी बड़ा नहीं है, मुझे समझ नहीं आ रहा, जैसा का जैसा था वैसा ही है। तो इसमें कुछ और करना पड़ेगा क्या यार, कमेंट करके बताना यार, क्योंकि ये तो उग ही नहीं रहा है। अगर ये उगेगा नहीं तो हम लोग बुक शेल्फ नहीं बना पाएंगे फिर। और आप में से एक ने कमेंट में भी बोला था कि ये कॉबल स्टोन से भर देना ये नेदर पोर्टल को, तो इसलिए मैंने साइड में बाउंड्री टाइप लगा दिया है उसके। आओ गाइस, अब आपको मैं अपना नया कमरा दिखाता हूँ जिसमें मैंने इंचेंटमेंट टेबल रखा है। तो ये अपना देख सकते हो अंदर आपने रखा है, साइड से मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन बना दिया है और यहाँ पे बुक शेल्फ रखनी है। और ये लैपिस लजूली भी ले आया हूँ मैं, और इससे कुछ इंचेंट करके देखते हैं। पहले तो हमारा डायमंड पिकैक्स करके देखते हैं यार क्या लिखा है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। इस पर सिलेक्ट करके देखूँ क्या, और ये क्या हुआ, अरे ये तो अपने आप ही हो गया यार, मुझे तो समझ भी नहीं आया मैंने किया क्या। एफिशिएंसी वन पे हो चुका है। अच्छा, मुझे लगा मैं होल्ड करूंगा तो वो दिखाएगा इंग्लिश में, लेकिन उसने तो खुद ही कर दिया। लेकिन इससे यार मुझे ना थोड़ा सा ऐसा लगता है कि वेस्ट हो जाएगा अपना लैपिस लजूली। जैसे कि डायमंड पिकैक्स तो चलो लंबा चलता है, जैसे मैंने आयरन पिकैक्स पे किया है या फिर आयरन स्वॉर्ड पे, तो वो तो खत्म ही हो जाएगा, तो वेस्ट हो जाएगा अपना। तो इसलिए आप मुझे बताना कि मेरे किस वेपन्स को मैं इंचेंट करूँ और उनको स्ट्रांग बनाऊँ। और इधर आप देख सकते हो गाइस कि मैंने ना सैंड लगा दी थी शुगर केन के नीचे, ताकि मुझे लगा तब तो ये ग्रो हो ही जाएगा, लेकिन तब भी यार ये हल्का सा नहीं होगा यार। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा क्या गलती कर रहा हूँ मैं। और यूट्यूब पे भी किसी ने वीडियो नहीं डाली, सब अपना ऑटोमेटिक शुगर केन लेके आ जाते हैं यार। मुझे ऑटोमेटिक नहीं चाहिए यार, पहले ये तो बताओ उगता कैसे। इसलिए मैं सोच रहा हूँ जो भी मेरे पास बचे कुचे शुगर केन है ना, उससे ही मैं पेपर निकाल लेता हूँ बहुत सारे, और फिर उससे बुक बना के थोड़ी बहुत बुक शेल्फ तो निकाल ही लेता हूँ। तो यहाँ पे पेपर बना देते हैं बहुत सारे, क्योंकि अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं खुद ही काट के ले आऊँगा यार, ये कब तक ग्रो होगा पता नहीं। आप लोग कमेंट में बता दोगे, उसके बाद अपन कर लेंगे, जब तक मैं बाहर से काट के ले आऊँगा। तो अब बुक बना लेते हैं यार, बुक कहाँ से आती है। और ये देखो गाइस, मैंने जल्दीबाजी में शुगर केन से शुगर निकाल दिया और पेपर नहीं निकाला, मतलब दोनों सेम दिख रहे थे और मैंने नाम तक नहीं पढ़ा यार। मतलब देख सकते हो आप, मतलब इतना बड़ा नूबपंती भाई कैसे हो सकता है। अब इस शुगर का क्या करूँ मैं, आप लोग कमेंट में बता देना, कुछ तो यूज़ होगा इसका। अब मुझे फिर से यार पूरा का पूरा शुगर केन लूट के आना पड़ेगा। तो दो ही बुक शेल्फ बने जितने मैं लूट के आया था उससे तो दोनों को लगा देते हैं यार। और देखते हैं यार, यहाँ पे लगता है कुछ उड़ते हुए आता है, ऐसे लोग बोल रहे थे, मेरे को भी देखना है कहाँ से आता है। ओ आ रहा है यार, उड़ के आ रहा है, अच्छा लग रहा है यार, बहुत मस्त लग रहा है। चलो इनको नॉलेज तो मिल रही है, अभी अपग्रेड होता रहेगा जैसे भी।
और लाएंगे अपन बाद में। और जब तक मैं आपको घर के बाहर का एरिया दिखाता हूँ, मतलब ऊपर का जो मैंने रिनोवेट किया था, थोड़ा सा रिनोवेट तो नहीं बोलेंगे, बस बाउंड्री लगा दी थी मैंने। तो यहाँ पे एक बीच में से मैं कमरा निकालूंगा और ये दो हो जाएंगे। लेकिन यार एक दिक्कत है, जो सीढ़ी मैंने बनाई है ना ये बहुत ही छोटी है, तो अपन इसको डबल सीढ़ी बनानी पड़ेगी और बाहर वाले घर के भी डबल सीढ़ी बनानी पड़ेगी, तो थोड़ा सही भी लगेगा। तो मैं आ गया हूँ यार विलेजर्स के घरों को लूटने, क्योंकि यार इनके पास बहुत सामान रहता है। तो ये देखो यहाँ पे कुछ ड्रॉअर टाइप रखा है, इसको निकाल लेते हैं पहले तो, ये काम का होगा शायद से। देखो हमारा जो लावा का हमने ऑब्सीडियन बनाया था ना, वो भी अभी तक रखा है। और ये कांच तो अभी निकलेगा नहीं, ये टेबल उठा लेते हैं। ये टेबल, अरे यार इसने टेबल के नाम पे अपना काट दिया, टेबल नहीं था ये, ऊपर एक स्लैब लगा के पता नहीं जो भी इसने लगा के टेबल टाइप बना लिया था। और ये घर अपन लूट चुके थे, जो बचे कुचे घर थे ना उसको लूट लेते हैं, क्योंकि कुछ तो सामान मिलेगा हमें उसमें से। और यहाँ पे यार ये क्या है, ओ ये तो खरगोश है गाइस, यहाँ पे इसको पकड़ सकते हैं क्या? ये सीड से आएंगे क्या? नहीं आ रहे यार, ये तो वीट से आएंगे शायद से, वीट से भी नहीं आ रहे यार। इनको पकड़ लेते तो मज़ा आता। इसको पकड़ सकते क्या यार? कमेंट में बताना यार, कुछ तो मिलेगा शायद इससे। जब तक हम लोग दूसरे घर ढूंढते हैं, आ जाओ। यहाँ पे एक बेल लटक रही है गाइस, इस बेल को निकाल लेते हैं, शायद इस बेल को बजा भी सकते हैं हम। और ये देखो यार बज रही है, तो इसको निकाल लेते हैं, शायद काम आएगी किसी। कमेंट में बता देना किस काम की। अरे मेरा कुत्ता कहाँ चला गया यार, आ गया आ गया, मुझे लगा ये गिर गया कुएं में। और इस बेल को रख लेते हैं अभी के लिए। ये सामने जो सामान रखा है इसमें से कुछ निकल रहा है यार, शायद ये मधुमक्खी निकल रही है। तो ये क्या है यार, इसका कुछ करना पड़ेगा, ये तोड़ के ले जाता हूँ मैं घर। और कमेंट में इसका भी बता देना गाइस क्या है ये, कुछ अच्छा ही लग रहा है वैसे तो मुझे। तो सामने मुझे पंपकिन दिख रहे हैं गाइस, और ये बहुत ही अच्छा मौका है ताकि हम आयरन गोलम बना ले यार, क्योंकि एक पंपकिन ही चाहिए था हमें जिससे हम आयरन गोलम बना सके। तो ये अच्छा हो यार, सोने पे सुहागा हो गया। अब जाके निकालते हैं। और आयरन गोलम भाई चट्टान सा रहता है यार, हमें इतना अच्छा प्रोटेक्ट करेगा ना ये ज़ॉम्बीज से। और यहाँ पे पंपकिन भी इतने सारे, कम से कम पाँच छः गोलम तो बन ही जाएंगे, तो सारे कलेक्ट कर लेते हैं पहले तो। चलो गाइस अपना आयरन गोलम बनाते हैं। ब्लॉक्स ऑफ आयरन आ चुका है हमारे हाथ में, तो इससे एक टी बनाना है पहले तो हमें। तो इसके ऊपर रख दिया, ये दो हाथ बना दिए यहाँ से, और ऊपर एक सर रखना है। और सर रखने के लिए मुझे कहीं पे चढ़ना पड़ेगा, और सर शायद सही डायरेक्शन में रखना पड़ेगा क्या, ऐसा कुछ है। तो यहाँ पे चढ़ता हूँ ये स्लैब के ऊपर, और ये यहाँ से रखा तो जाएगा, वैसे कूद के रख लेते हैं यार। और ये रख दिया, रख दिया गाइस, बन गया मेरा आयरन गोलम यार, कितना सही लग रहा है ये। और ये डर क्यों रहा है मेरे से? शायद ये मेरे से डरता है, ऐसा कुछ है, क्योंकि मेरा है ना ये। तो भाई ये सही है, हमारा आयरन गोलम तैयार हो चुका है। अभी ज़ॉम्बीज़ अगर गलती से भी अंदर आए तो ये हमें बचा लेगा। और घर यार मैंने सोचा यार अपन एक मल्टी टाइप बनाएंगे, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना देंगे अपने घर को। तो ये सीढ़ी अभी मुझे बड़ी करनी है, बाकी अपना घर रिनोवेट करते रहेंगे बीच बीच में। नेक्स्ट आप बताना यार मुझे क्या करना है कमेंट्स में अगले पार्ट में। और चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE कर देना यार, वीडियो जाने से पहले लाइक करके ही जाना। और पूरे पार्ट देखने माइनक्राफ्ट के तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे, देख लो उनको।